Subscribe कीजिए GyanOK channel को और गवर्नमेंट जॉब्स, गवर्नमेंट स्कीम और रिजल्ट से रिलेटेड अपडेट का नोटिफिकेशन पाएँ सबसे पहले और सबसे तेज। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GyanOK में। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे KV online admission portal पे आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। दोस्तों रजिस्ट्रेशन के दो प्रक्रिया होती हैं। सबसे पहले इसके लिए रजिस्ट्रेशन होता है पोर्टल पे। दूसरा स्टेप इसका होता है आपको आवेदन पत्र भर के उसको सबमिट करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताएंगे आपको ऑनलाइन पोर्टल पे KV admission के लिए रजिस्ट्रेशन कैसे करना है। तो दोस्तों KV admission का पहला चरण जो है रजिस्ट्रेशन है। इसके लिए हमें KV admission online की जो वेबसाइट है उस पर जाना है। इस तरह से जाएंगे, यहाँ आपको इंस्ट्रक्शन पढ़ लेने हैं, जैसे कि इसमें इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं, आवेदन की अंतिम तारीख क्या है, कौन से सत्र के लिए रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं। अब दोस्तों आपको इसी पेज में नीचे आना है और आपको यहाँ नया पंजीकरण यानी न्यू रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन मिलता है, इसको आपको क्लिक कर लेना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पेज पे क्लिक करते ही आपके सामने इंस्ट्रक्शन का एक पेज आ जाएगा। यहाँ आपको निर्देशों को पढ़ने के लिए बोला जाएगा और उसमें आपको नीचे आना है और बैक टू इंस्ट्रक्शन पेज पे आपको चले जाना है। अब दोस्तों आपको इसमें कुछ निर्देश मिलेंगे, इन निर्देशों को आपने पढ़ लेना है। निर्देश आप हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में पढ़ सकते हैं, यहाँ से आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों इसी पेज पे आपको नीचे आना है और नीचे कुछ इंस्ट्रक्शन की एक लिस्ट दे रखी है। साथ ही आपको जो डॉक्यूमेंट्स, जो चीज़ें रेडी रखनी है उनकी एक लिस्ट दे रखी है, जैसे कि mobile number, email address, photo, signature, scan copy और डॉक्यूमेंट जो आप अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो उनकी कॉपी आपके पास डॉक्यूमेंट की स्कैन कॉपी होनी चाहिए। अब आपको पेज में नीचे आना है, पेज को नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ आपको एग्री पे क्लिक करना है, जहाँ I have carefully gone through all section and sub section, जिसमें लिखा हुआ है कि आपने पूरे निर्देश पढ़ लिए हैं। इस पर आपको एग्री करना है और आगे बढ़ें या प्रोसीड पे आपको क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों आपके सामने पंजीकरण पेज आपके सामने खुल जाएगा। यहाँ आपको केवल अंग्रेजी में ही सारी जानकारी भरनी है और एक बार आपने ये पेज अगर सबमिट कर लिया तो आप इसमें संशोधन नहीं कर सकते हैं, यानी आप इसको बाद में मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं एक बार अगर आपने सबमिट कर लिया। दोस्तों क्योंकि KV में एडमिशन लेने के लिए ऑनलाइन पंजीकरण अनिवार्य है तो इसलिए आपको ये पंजीकरण फॉर्म भरना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं इस तरह से आपको ये फॉर्म भरना है। सबसे पहले बच्चे का नाम आएगा, उसके बाद मिडिल नेम आएगा। साथ ही दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है जो लाल रंग से जो तारांकित जो कॉलम है उनको आपको ज़रूरी भरना है। नाम इसमें आप जन्म प्रमाण पत्र के अनुसार ही भरेंगे। उसके बाद नीचे आपको आना है, अगर बच्चा दिव्यांग है तो आपको हाँ करना है, नहीं तो आपको नहीं पे क्लिक करना है। अगर आप येस पे क्लिक करते हैं तो आपको उसके बाद डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी आपको देना होगा। डेट ऑफ बर्थ बच्चे की बर्थ सर्टिफिकेट के अनुसार आपको भरनी है। अब आपको इसमें सेकंड कॉलम एक मिलेगा, क्या बच्चा केवी संगठन कर्मचारी का बच्चा या पौत्र पौत्री है, तो यहाँ आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद एक वैलिड ईमेल एड्रेस यहाँ आप डालेंगे। आपको ध्यान रखना है ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर आप स्वयं का इसमें डालें, किसी अन्य व्यक्ति का मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस आपको नहीं भरना है। इसी मोबाइल नंबर का और ईमेल का उपयोग आपके लिए OTP और अन्य जानकारी के लिए उपयोग किया जाएगा, तो आपको ध्यान रखना है आप अपना ही मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस यहाँ डालें। अब आपको एक बार फिर से आपने जो जानकारी, जो डिटेल्स इसमें भरी हैं, आपको एक बार दोबारा से वेरीफाई कर लेना है कि आपने कोई जानकारी गलत तो नहीं भरी है और जो अनिवार्य है वो सारी जानकारी आपने भरी है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि यहाँ सारी जानकारी आपकी सही हो, क्योंकि ये सारी जानकारी आपके जो आवेदन फॉर्म है उसमें बाय डिफ़ॉल्ट आपकी आ जाएगी, तो इसलिए आपको ये सारी जानकारी एक बार चेक कर लेनी है और उसके बाद आगे बढ़ना है। आप ध्यान रखें कि ये जानकारी दोबारा संशोधित नहीं की जा सकती है। अब दोस्तों आपको नीचे रजिस्टर बटन पे क्लिक कर लेना है। अब आपके पास आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जो कि आपने यहाँ दिया है उस पर एक OTP आएगा। उस OTP को आपने यहाँ OTP दर्ज करें के कॉलम में यहाँ सबमिट करना है। अब दोस्तों आपको OTP submit करना है, कैप्चा कोड भरना है और वेरीफाई पे आपको क्लिक कर लेना है। OTP verify करने के बाद आपके सामने आपके रजिस्ट्रेशन की डिटेल्स आ जाएंगी। आपके बच्चे का नाम, लॉगिन कोड, बच्चे की जन्मतिथि, पंजीकृत मोबाइल नंबर, इस तरह से आपका पंजीकरण हो जाएगा। और आप अपना पंजीकरण का जो आपका फॉर्म है, रजिस्ट्रेशन का फॉर्म है, आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए आपको इसी पेज में नीचे आना है और यहाँ प्रिंट पे आपने क्लिक कर लेना है। प्रिंट पे क्लिक करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके डेस्कटॉप में या लैपटॉप में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप KV admission प्रक्रिया का ये पहला चरण पूरा कर चुके हैं।
और इस तरह से आपने रजिस्ट्रेशन करना है 2020-21 प्रवेश प्रक्रिया के लिए। अब दोस्तों अगले वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आपको आवेदन फॉर्म कैसे भरना है। दोस्तों ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगा है, आपको ये जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना है। और इसी तरह दोस्तों KV admission 2020-21 के लिए जो भी जानकारी है वो हम आपके लिए इसी तरह वीडियोस के माध्यम से लेके आते रहेंगे। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को भी दबा लेना है, जिससे आपको आगे भी इसी तरह KV admission प्रक्रिया से संबंधित पूरी जानकारी आपको वीडियोस के माध्यम से मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह की एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।